हेलो गाईज, नमस्ते, वेलकम तो दी चानल, आज की इस वीडियो से हम शुभारम करने वाले हैं अपनी MCQ सीरीज का for June 2021 exam for UGC में पेपर 1 और क्योंकि यह फर्स्ट वीडियो है इस सीरीज की तो हम Unit 1 से शुरुआत करें जो कि हमारा Teaching Aptitude और Teaching Aptitude के अंतरगर एक टॉपिक पूछा जाता है हर बारी इस टॉपिक से कुशन आते हैं और वो टॉपिक है Evaluation System, Elements and Type of Evaluation तो जब भी Teaching Aptitude से आप से UGC में पेपर 1 में एक कुशन पूछा जाएगा Evaluation से जरूर जरूर एक कुशन पूछा जाएगा हैंस इस टॉपिक इस इंपोर्टेंट और आज के इस वीडियो आज के सेशिन में आज कह लीजे हम तेन हमारे एम्स होंगे जो हम कवर करने की कोशिश करेंगे एक होगा MCQ आपको देखने को मिलेंगे Evaluation System के अप्रोच क्या होती है MCQ को सॉल्व करने की स्पेशली फॉर यूजी स्पेपर वन वो आपको सीखने को मिलेगा और क्योंकि हमें पर्टिकुलर टॉपिक ले रहे हैं पर्टिकुलर यूनिट हमने एंग किया है और उसी से लेटिड हमने MCQ यहां पर सॉल्व कर रहे हैं यह MCQ मैंने खुद से नहीं बनाएं कि अफिशली एक्जाम में पूछे गए हैं तो आपको बहुत जादा अच्छा एडिया मिलेगा कि कैसे इस सॉल्व करना है तो आपको टॉपिक्स का भी आइडिया मिलेगा कि MCQ जो यू नो प्रिवेस एगा पेपर से कैसे आप टॉपिक्स को चाट सकते हैं और उन टॉपिक्स को प्रपेर कर सकते हैं कि क्यूशन रिपीट कभी नहीं होतें बड़ टॉपिक्स डॉपिक्स रिपीट हैंस वी विल कवर दीज थी पॉइंस इन टॉपिक्स वीडियो और हम आगे बढ़े इस से पहले आपके साथ एक इंपोर्टिंग इंपोर्मेशन शेयर करनी है जो एक ऐसी वर्क्षॉप है जो अनेकैडमी करवा रहा है विच विच विल एम तो अक्वेंट कांडिडेट्स तोर्स करियर अपोर्टिंटी इस अविलेबल आफ्टे उजी सी नेट जियारे एक्जाम ना यह वर्क्षॉप है यह किस पर एम करेगी यह एम करेगी तो गाइट स्टुडेंट तोवर्स वेरियस यूँनों टेक्निकल और कम्मुनिकेशन स्केल्स एंड हाव तो गेव प्येजडी इंटर्व्यू और प्येजडी इंटर्व्यू के रहां जो आप रिसेर्च सुनॉप्सिस बनाते हैं उसको कैसे प्रपेर करना है और उजी सी आपको जो इसका लिंक है वक्षॉप का वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा और आज यू किन सी वर्क्षॉप इस रॉम 19 निवेंबर आट एट पीम सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से जाके आप इसको जोईन कर सकते हैं आई होब इस विल बी हेल आइडिया मिल पाए तो ना पहला कोशिन क्या है डा में अब्जक्टिव इस स्टूबंट इवालुएशन ऑफ टीचे और जो स्टूबेंज करते हैं टीचे उसका में अब्जक्टिव में मकसद क्या होता है तो सबसे पहला आपका एक जो आपको खुदका एक है ठीक है वो जब student को evaluate करते हैं तो उनका में मकसद क्या होता है इस question को solve करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि भाई you know evaluation क्या होता है तो यहां पर मैंने आपके लिए include किया हुआ है कि evaluation is a systematic determination of a subject's merit worth and significance using criteria governed by a set of standards ठीक है तो evaluation क्या है evaluation systematic determination है जहां पर हम students उनके merit क्या है उनकी worth क्या उनका significance क्या है एक particular set of standards के according हम you know student का evaluation करते हैं उसको हम क्या बोलते है evaluation ही पूरा process है तो purpose क्या होता है evaluation का addition to gaining insight into prior and existing initiatives is to enable reflection and assistive identification of the future change तो अगर मैं हिंदी में बात करूं evaluation की तो evaluation को हिंदी में बोले जाते है मुन्यांकन करना you know to assess something तो अगर हम student के context में बात करें तो यहां पर evaluation का मतलब है देखें यहां पर क्या है जो prior and existing चीज़े है उसको you know reflect करना की क्या है और assist करना की जो future में जो हम भी हमें दिक्कते दिख रही है evaluation की time उनको हम कैसे future में change कर सकते हैं तो we kind of analyze the students तो जब हम ऐसे students को परखते हैं उनका मुल्यांकन करते हैं तो इसमें teacher को objective क्या होता है तो यहां पर आपको चार options दिये गए हैं और जो आपका answer है वो भी यूनो चार option के form में दिया गया है या तो आपका answer हो सकता है A, B, B, C, B या A, B, C या सिफ A only तो यहां पर आपको सबसे पहले जब ऐसे questions आते हैं जिनका answer भी यूनो options का एक जुन्द का होता है क्योंकि यहां पर आपको 4 हैं और आपका answer कोई एक नहीं हौ सकता है आपके या तो दौ होंगे या तो तीन होंगे या तो सिर्फ एक होगा तो यहां पर elimination method यूस करिए कि कौन सा होगा और कौन सा नहीं होगा, ठीक है, तो क्योंकि हमने सही से समझ लिया है कि क्या होगा, you know, क्यों को हमने सही से समझ लिया, तो चलिए, ओप्शन पढ़ते हैं, तो ग्रादर इन्फोर्मेशन अबाउट स्टुडेंट वीक्नेस, स्टुडेंट की वीक्नेस के बारे में इन्फोर्मेशन कादर करना अच्छा ठीक है, तो में टीचर स्टिक, टीचिंग सीरियस्ली, ओके, तीचर देखे, इवालुएशन क्या है, तो अब यह आपके पास चार उप्शन है, तो आपको क्या समझ में आ रहा है, मुझे यह समझ में आ रहा है, कि to identify the areas of further improvement in teacher traits, यह मुझे समझ में आ रहा है, क्योंकि एक बच्चे का जब वो teacher evaluation करेगी, मुल्यांकन करेगी, तो उसे समझ में आएगा कि बच्चे में क्या कमी है, और उसमें, वो अपने आप में भी एक improvement करेगी, क्योंकि आप टीचर के कमी के वज़े से ही student नहीं सीख पा रहा है, तो यह एक option हो गया, और innovative methods भी teacher सेखेगी, क्योंकि बच्चा को जब वो evaluate करेगी, तो उसके basis पर जो result आएगा, तो C भी होगा, and to make teachers take teaching seriously, teachers क्योंकि जब वो उन्हें पता है कि हाँ उन्हें evaluation करना है, तो वो उपनी teaching भी seriously लेंगी, अगर उपर से कोई thought routine को नहीं बोलती है कि उनको evaluation नहीं करना है, या वो ऐसी पढ़ाए जारें, कोई result outcome बेज नहीं है, तो आपनी teaching भी seriously नहीं लेंगी, वो भी ऐसे पढ़ाती रहेंगे, बचे ऐसे पढ़ते रहेंगे, तो एक, you know, एक responsibility evaluation create करता है, so the answer will be B, B means B, C, D, तो आपके ये वाला जो option है, ये नहीं होगा, to gather information, evaluation भो नहीं करती कि student की weakness का वो, यहाँ पर option हमारी क्या सहीं बैठे B, C और D, तो हमारा option क्या होगा, हमारा answer क्या होगा, B, so I hope it was clear कि evaluation क्या होता, teacher का main objective क्या होता है, student का evaluation करने का, now the second one is, the compositional skills and creativity in presentation of students can be most effectively evaluated by which of the following test, तो यहाँ पर बहुत सारे test होते हैं, evaluation जब आप करते हैं, बच्चे का, तो question कह रहा है कि, compositional skills and creativity, कोई student जो है, जैसे यहाँ पर test दिये गए, objective, essay, short type, projective type, composition कैसे करता है, एक answer को present कैसे करता है, कैसे creativity है, कोई presentation कर रहा है student, तो यहाँ पर student की quality को हमें evaluate करना है, वो उसकी composition skills कैसे है, उसके creativity, वो कितना creative हो सकता है, कितना अलग-अलग तरीके से चीज, answers को present कर सकता है, तो उसको assess करने के लिए आप कौन सा test लेंगे, तो objective type, जो भी हम यहाँ पर देख रहे हैं, एक question है, चार उप्शन है, तो इसमें तो creativity नहीं टेस्ट हो सकती, short essay, yes, essay क्या होता है, कि जब हम school में थे, यहाँ college में भी आपको essays, यहाँ, you know, answers लिखते हैं कभी-कभी, तो वो essay की फॉर्माट में होता है, तो essay जो होते हैं, वो obviously बड़े होते हैं, comparatively आपके दूसरे answers के थूखे थूँ, तो उसमें आपके composition skills भी लिखते हैं, कि आपने कैसे, you know, compose किया है एक पूरे essay को, या एक पूरे answer को, introduction क्या है, beach का matter क्या है, end आपने कैसे किया है, तो इसमें creativity, yes, comparatively दिख जाती है, तो on a hunch आपको second लग सकता है, बट आपको लगता है, ऐसा नहीं, आपको पूरे सारे options को चेक करना है, short answer test, तो short answer test में तो इतने shorts होते हैं, obviously जैसे की वो बोल रहा है, तो इसमें creativity और skills इतनी test नहीं कर सकते हैं, जितने आप essay type में कर सकते हैं, बिन projective type test में भी इसमें अलग-अलग चीज़े होती हैं, तो इसमें भी आप skills और creativity को उतना test नहीं कर सकते हैं, as compared to essay type test, ठीक है, तो यहाँ पर अगर essay type test नहीं होता है, तो शायद projective type test बोल सकते थे, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा लग रहा है कि हाँ, यह essay type test है, उसमें creativity और skills हम test कर सकते हैं, तो हमारा answer होगा, answer number 2, ठीक है, आगे बढ़ते हैं question number 3 के ओपर, the performance of a student is compared with another student in which type of testing, now, यहाँ यहाँ पर, क्योंकि सारी evaluation के questions हैं, तो यहाँ पर एक student की performance, किसी दूसरे student की performance से, you know, जब हम compare करते हैं, तो उसे किस तरह की testing बोलते हैं, तो उसे बोलते है norm reference testing, norm reference testing guys, क्यों बोलते हैं, क्योंकि norm reference test एक ऐसा statement है that allows teachers to compare their students results to someone else in their peer group, तो माले जी, students का group है, ठीक है तो उसमें teacher क्या करता है एक particular student को compare करता है, दूसरे student से जो, वो student क्या होगा, उसे group का होता है often using conjunction with the criteria reference test अभी आगे आगे, आप देखेंगे कि norm reference test or criteria reference test यह रोग तरह तरह के test होते हैं बाग एक fine line of reference होता है दोनों के बीच में, which assesses students program compare to some pre-determined standards, a non reference test allows an educator to see how a student measures up against someone else in a similar cohort तो non reference test क्या होता है, non reference test allow करता है एक educator को to see how a student measures up against someone in a similar cohort तो cohort का मतलब क्या होता है, एक group होता है लोगों का, जिसके हम दो similar characteristics होते है तो you know, non reference test क्या करता है कि एक particular student को दूसरे student से वो क्या करता है compare करता है, वो जो दोनों के बीच में comparison होता है, उसमें कहीं ना कहीं similar characteristics होती है तो जब performance of a student को compare किया जाता है, दूसरे students से comparison होता है दो students का, तो उससे हम non reference testing गोलते हैं वही criteria difference test क्या होता है which assesses student's progress compare to some pre-determined standard criteria में क्या करते है एक standard होता है, उसके basis के हम student को test करते है but norm में हम क्या करते है student को एक बूसरे student से compare करते है so I hope the difference is clear let's move further which of the following is an example of maximum performance test maximum performance test मतलब यहाँ पर आपको देखिए options प्याप जाईए कि options क्या है यहाँ पर आपके options चार है तो क्या example है एक maximum performance test का personality test, projective personality test, aptitude test, interest interest and attitude scales तो यहाँ पर जब तक आपको चारों test के बारे में नहीं पता होगा तब तक आप आप आपसर नहीं दे पाएंगे यहाँ पर एक और important point note करिए कि जो personality test है या फिर projective personality test, aptitude, interest attitude scales है, यह सब आने वाले exams में इससे लिटेट questions पूछे जा सकते हैं, तो जो options है इनको भी आप ऐसा topic treat करिए, ठीक है हो सकते है next program में परसालती से लिटेट कॉशन आजा aptitude से कॉशन आजा, projective परसालती से आजाए, interest attitude से आजाए, तो आपको यह लोग एक्जाम में आ चुका है तो आगे भी topics आ सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर answer होगा आपका aptitude test, aptitude test क्या है maximum performance, बार्लोब आपको ऐसा test का नाम देना है जिसमें students के maximum performance हम test कर सकते हैं, तो aptitude test क्या है है, aptitude test है, यह क्या है, एक वे है to assess a candidate's ability through variety of different testing formats, personality में आपकी personality test होगी, projective में आपका projective personality जो है, जैसे आप अपनी personality को project करते हैं, वो test होगा, interest और attitude में scale जईतस नहीं है, तो वो आपकी scale के basis पे आपकी interest और attitude को measure किया जाएगा, बद जो आपका aptitude है, aptitude में, you know aptitude test is a mixture of different testing formats, यह आपकी ability को test करता है to perform tasks and react to situations at work, this includes problem solving, prioritization and numerical skills amongst other things, तो personality में सिर्फ परस्नाल्टी टेस्ट हो रही है, interest और attitude में सिर्फ यह दोनों चीज़ टेस्ट हो रही है, पर projective personality में एक particular चीज हो रही है, बट aptitude में आपका maximum performance test हो, आपकी problem solving क्या है, आपका prioritization क्या है, आपकी numerical skills क्या है, तो इसलिए maximum performance test के अगर हम बात करें तो हमारा answer होगा answer 3, जो कि हमारा aptitude test, now last question of today's video, अंतर basis of summative test, a teacher is interpreting his students' performance in terms of their wellness lifestyle evident in behavior, this will be called, now अगर आपने हमारा third question अच्छे से पढ़ होगा तो आप इसका answer देदेंगे, मेरे बिना explain किये ही, तो summative test क्या होते हैं, जो हमारे annual exams होते हैं, या हाफेली exams होते हैं, क्योंकि ये एक अंतराल के बाद होते हैं, तो ये मैं अपने online courses में बहुत अच्छे से explain करती हूं, summative test, formative test क्योंकि यहां पर आपको क्या बोलते हैं, एक test के बाले में पूछा गया है, but also you need to be aware of the summative test also, तो यहां पर हमारा answer क्या होगा, criteria reference testing, क्यों होगा, जैसे कि मैंने बताया, यह ऐसा test जो से design किया गया है, students की academic performance, measure करने के लिए, अगे सम standard of criteria, जो student की पूरी performance होती है, उसको हम कोई set criteria या standard से, measure करते हैं, this standard of criteria is pre-determined before the student begins their test, तो जैसे ही test, शुडू होता है, उससे पहले criteria determine कर दिया जाते हैं, कि इस student का test होगा, वो हम इस criteria के basis पे होगा, schools or districts choose a standard, such as percent of items answered correctly, or state test benchmark as the criteria of test, तो कोई भी criteria हो सकता है, percentage of marks, या फिर test, जो आपका test हुआ है, you know, उसके basis पे, पर यहां पर question क्या कह रहा है, कि जब teacher एक student का behavior इंटरप्रेट करता है, उनकी wellness lifestyle पर, तो wellness lifestyle आपका criteria हो गया है, wellness lifestyle के, lifestyle आपने criteria बना है, उसके basis पे आप अपने student का evaluation कर रहे हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे, criteria reference testing, आपको समझ में आया होगा, important, हमें topics क्या मिलें, सबसे पहला, criteria reference testing, non reference testing, summative test क्या होता है, informative assessment आपका क्या होता है, mail evaluation क्या होता है, उसके objectives क्या होते है, types of test क्या होते है, aptitude, attitude test, interest test, यह सारे topics हैं, जिससे आगे questions आ सकते हैं, तो अगर आप ऐसे approach करेंगे, आप topics को identify करेंगे, आप questions को answer करेंगे, तो बहुत जादा chances हैं, कि आपको UGC Net का exam clear हो जाएगा, और आपको और systematic way में prepare करना है, then आप हमारे online courses join कर सकते हैं, for NTA UGC Net, तो हमारी paper one की fees, धाई हजार रुपए हैं, and commerce की फीज 4,000 रुपए है, और management की फीज 4,000 है, तो आप ये individual batches join कर सकते हैं, या आप commerce या paper one का साथ में जोइन कर सकते हैं, या commerce या management, sorry, paper one या management का जोइन कर सकते हैं, साथ में, या फिर आपको को और subject है, English, History, Linguistic, कोई भी आपको subject है, तो फिर आप सिफ हमारा paper one का भी batch join कर सकते हैं, जोइस आपको features मिलेंगे, that will be, आपको unit wise PDF मिलेगा, video lectures मिलेंगे, mock test आपको मिलेंगे, ताकि आप सब कुछ practice कर पाएं, sorted previous papers जो हमारा USP है, strategy videos आपको मिलेंगे, हर एक unit को कैसे आपको prepare करना है, and yes, personal guidance आपको दी जाएगी, यह नवाद सुचेगा कि online classes हैं, तो आप doubts अपने कैसे clear करेंगे, यह आपकी personal coaching की तरीके हैं, जैसे आप coaching करने जाते हैं, बैस यह online, आप अपने घर बैठे आराम से, अपनी job के साथ, अपने घर के साथ, या फिर अपने बच्चों के, आप अपने बच्चों की देख भाल करते हैं, आप घर में रहते हैं, तो भी आप घर बैठे यह exam क्वालिफाइ कर सकते हैं, तो अगर आपको demo lectures लेने हैं, या आपको registration करना है, तो आप हमारी website, www.niharakajassball.com पर विजिट कर सकते हैं, या तो फिर और डीटेल्स के लिए आप हमें call कर सकते हैं, या WhatsApp कर सकते हैं, और 739-575-509, I think that's all for today's video, I will see you in the next part of this series, Till then, Bye, Namaste!